राज बुटिक को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाएए जिससे आपको हमाई नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी हेलो फ्रेंड्स राज बुटिक में आपको सुआगत है आज मैं सीखाओंगी आपको ब्लाउज में बाजू कैसे अटेच करते हैं यह मैंने बाजू पहले से तैयार की हुई है और यह ब्लाजी पहले से तैयार क्यों हैं मैं आपको इसमें स्लीव लगाकर दिखाओंगी किस कैसे अटेज की जाती है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आये तो आप इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए चलिए वीडियो शुरू करते हैं कि यह मैं बाजू पहले से त्यार कुछ कर चुकी हूं और यह मेरा ब्लाउस है इसमें अटेच करूंगी सबसे पहले हम इसमें अटेच करने से पहले एक चीज का धिहान रखेंगे यह देखिए हमने आगे की कटिंग ज़्यादा की हुई है और पीछे की कम तो इसलिए आगे का हमारा यह पोशन ज़्यादा बढ़ जाता है हम इसको ऐसे करेंगे यूं करके ऐसे मिलाएंगे इन दोनों को ऐसे ऐसे और ऐसे एक कट लगाएंगे यह देखिए हमारे ब्लाउज की सिलाई दर आ रही है लेकिन हम बाजू का जोड यहां से नहीं मिलाएंगे हम बाजू की जोड को यहां रखेंगे देखिए यह हमारी फ्रेंट की कटिंग है और यह भी हमारा फ्रेंट का पाट है हम इस फ्रेंट वाले को इस सिलाई को अप और यह सिलीव में मैंने ये कट लगाया था ये वाला कट और मैं इस कट पे इस सिलीव की सिलाई मिलाओंगी ऐसे और इसको ऐसे उल्टूंगी रहें ये कट ऐसे और यहां ऐसे इसको रखोंगी अब यह जो हमारा मार्जन है हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और इसे ऐसे बैक साइड में करेंगे आप इस तरीके से बाजू लगाएंगे तो आपकी बाजू कभी भी गलत नहीं बैठे की एक दम सही बैठे की और फिनिशिंग के साफ लगेगी यह देखिए अब इसको अपनी सिल्व 23 कपड़े को खेंचेंगे नहीं अपनी सिदींप को ऐसे रखेंगे और अपने प्लाउज को ऐसे ओस न podrट करेंगे हम नीचे की साइड यह देखिए ऐसे इसको ऐसे करेंगे अब हमारा यह कट है और यह सिलाइए यह दोनों हमारे मिल के आने चाहिए देखिए हम इनको ऐसे पकड़ेंगे ऐसे कि यह देखिए कि यह वाला मार्जन हमेज़ा बैक साइड में आएगा इसको पकड़ेंगे ऐसे इन दोनों को ऐसे हमारी सिलाइए खतम होने वाली है अभी यह मार्जन बचा हम इसको ऐसे फोल करेंगे ऐसे करके ऐसे देखिए हमारी सिलीव लग चुकी है कि अगर देखिए हमारी सिलीव कितने अच्छी तरी किसे लगी एक दब फिनिशिंग के साथ अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आयो तो आप इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्स फॉर वाचिंग कि अच्छी तरी के आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब के हमारे वाचिंग